आप जिस भी मंथ का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं वो मंथ को आप सेलेक्ट कर लेंगे और अप्लाई कर देंगे। दोस्तों नमस्कार, आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं कि PhonePe का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को कैसे डिलीट किया जाता है और आप कह भी सकते हैं पेमेंट हिस्ट्री को कैसे डिलीट किया जाता है। सबसे पहले आप PhonePe को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको नीचे में इस तरह का ऑप्शन कुछ दिख रहा होगा, जैसे होम हो गया, इंश्योरेंस हो गया, हिस्ट्री हो गया। तो सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपके खाते में पैसा आया होगा PhonePe के द्वारा वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा और यहाँ पे डेट भी दिखाया जाएगा और यहाँ पे यूपीआई के द्वारा आया होगा या नेट बैंकिंग के द्वारा आया होगा तो वो भी आपको दिखाया जाएगा। तो यहाँ पे सवाल ये आता है कि आप PhonePe का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, जैसे हम इस ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी आपको ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा होगा कि डिलीट ट्रांजैक्शन हिस्ट्री। तो यहाँ पे देख सकते हैं व्यू ट्रांजैक्शन हिस्ट्री है, लेकिन डिलीट ट्रांजैक्शन हिस्ट्री नहीं है। तो यहाँ पे हम बैक आ जाएंगे और बैक आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ यहाँ पे मंथ और कैटेगरीज भी दिए गए हैं और आप मंथ पे क्लिक करेंगे, जिस भी मंथ का आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्री निकालना चाहते हैं उस पे आप क्लिक करेंगे। यानी कि सीधे शब्दों में कहे आप जिस भी मंथ का ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डिलीट करना चाहते हैं वो मंथ को आप सेलेक्ट कर लेंगे और अप्लाई कर देंगे। उसके बाद कैटेगरी पे आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको कैटेगरी यहाँ पे मिल जाएगा, मर्चेंट है, मनी रिसीव है। तो यहाँ पे इनमें से आप कैटेगरी सेलेक्ट करके अप्लाई कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आ जाता है फ़िल्टर का भी आपका ऑप्शन आ जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे भी आपको ऑप्शन नहीं दिया जाता है कि आप ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट कर सकते। यहाँ पे देख सकते हैं एक फ़िल्टर का ऑप्शन आपको दिया गया है, आप चाहे तो फ़िल्टर कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि PhonePe में जो भी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री है यानी कि पेमेंट हिस्ट्री है हम उसे डिलीट कर देंगे पेमेंट करने के बाद, यह संभव नहीं है, क्योंकि ये आरबीआई का गाइडलाइंस है कि जो भी आप किसी भी यूपीआई पेमेंट करते हैं और उसका हिस्ट्री आप डिलीट करना चाहते हैं तो ये आप नहीं कर पाएंगे। क्योंकि अगर मान के चलिए कोई भी व्यक्ति अगर आपका फ़ोन ले लेता है और PhonePe के द्वारा कोई भी ट्रांजैक्शन कर लेता है, अगर वो व्यक्ति ट्रांजैक्शन करने के बाद आपका पेमेंट हिस्ट्री को डिलीट कर दिया जाए तो यहाँ पे आपको पता ही नहीं चलेगा जब तक आप बैंक बैलेंस को चेक नहीं करेंगे। तो बैंक बैलेंस को चेक करने के लिए काफ़ी लंबा समय लग सकता है, लेकिन सीधे आप ट्रांजैक्शन में आके हिस्ट्री पे आके डायरेक्ट आप उसे स्टेटमेंट के रूप में देख सकते हैं कि आपके खाते से ट्रांजैक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। तो यह संभव नहीं है। अगर इस तरह का आप यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं या सर्च मार के देख रहे हैं तो यह बिल्कुल भी संभव नहीं है। और इस वीडियो के द्वारा मैं आपको एक अवेयरनेस दिया हूं कि आप PhonePe का पेमेंट हिस्ट्री या ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को आप डिलीट नहीं कर सकते हैं। अगर वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको सही लगा है तभी वीडियो को लाइक करिएगा, तभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।